Dear students, आज हम 8th class का question number 26 करने वाले हैं एक वरित खिंचो जो AB रेखा को स्पर्श करे यह जो यह वरित है, यह AB रेखा को यहां छूरा है बाहर दिये बिंदू P से गुजरे यहां बाहर P बिंदू दिया है, यहां से यह वरित गुजर रहा है वरित का अर्धव्यास H रेखा के समान दिया है वरित का अर्धव्यास, अर्धव्यास मतलब कि अंदर से लेकर एक तरफ की दूरी यह दूरी H रेखा के समान दी हुई है आए इसको करना शुरू करते हैं question number है, यह 26 AB रेखा लगाएंगे और बाहर है बिंदू P, यह भी अपनी मर्जी से लगाएं और यहां आप एक बिंदू लगाएं, H, बिंदू नहीं उन्चा ही लेंगे, H थोड़ी से बड़ी यह होगी इसको लिख दें, H इतना कर लेने के बाद H के बराबर पर कार खोलें A पर रखें, चाप लगाएं, और उतनी ही पर कार कुली रखें, B को के इंदर माने और चाप लगाएं इसके बाद चापों के सीरों को स्केल की साहता से आप बिंदू दार में लाएं इस तरह और इतना कर लेने के बाद दोबारा उन्चाई H के बराबर पर कार खोलें और P को के इंदर माने इस तरह से इस लगाएंगे बिंदू दार रेखा को काट दें जहां ये चाप बिंदू दार रेखा को काती है, वो है बिंदू O अब O पर पर कार रखें, O को के इंदर माने ये P तक आएगी और नीचे भी चेक परें कि ये एबी रेखा को स्पर्स कर रही है या नहीं ये कर लिया है इसने और जब ये क्लियर हो जाए कि ये दोनों को स्पर्स कर रही है तो आप एक उत्तर बृत लगा दें इस तरह से तो किताब में आपके पास यहां पर लाइन लगाई हुई है इसका कोई अचित्य नहीं है यही दिखाया हुआ है कि आपने इतनी परकार खोड़नी है इसको लगाए या ना लगाए यहां है आपका बिंदू C और यह है D तो यह आपका प्रेशन नमबर 26 बनकर तयार है थैंक यू